बरेले के थाना साही छेत्र में संसनी खेज वारदात हुई है इलाके में सनिवार राज 35 वर्सिय महिला की हत्या कर दी गई इसके बाद उसे पुआल में रख कर ज़ला दिया गया रईवार की सुभह गाउं के लोग जब खेतों की तरफ गए तो पुआल में महिला की लाज जलती दिखी घटना से इलाके में संसनी फैल गई ग्रामिलों ने पुलिस को इसकी सूचना दी मौके पर पहुंची पुलिस ने अजजली लास को पोस्ट मातंग के लिए भेज दिया फिर परिजनों के साथ खोजबीन करने लगा रईवार सुभह ग्रामिलों ने गाउं के बाहर पुआल में महिला की लास जलने की सूचना दी मौके पर पहुंचे पती ने उसकी सिनाक्त की एल जलगा कारीवार के तौक पीता पिसले कि जली होई फुन के वह जाने पर चलिए उख उन ऐतीथिति के बलच हुए लिए वेदेश्ट कॉर चुरारय कुट्वाज जब तो पुछ पता नहीं लगा तो कोई अचिस पर उत्यार कोई अचिस पर कोई पढ़न रोड़ी माली मिला उसमें उसमें जड़ी खिशलन नहीं बहुत दूर सा यहां से हैं ख्रेत में रगलन जाटा वटा टूटा हूआ है वहां पर अफिर बाडी क्षरी उनका यह खे य जालोग खच्री गई है गाज कितनी दूरी मिली लाग गाउस है करीव होगी 300 मीटर दूरी कितनी उमर रही है उमर होगी लगवागी चालिस साल में लिए घर से क्या क्या का नगी तो है अब बच्चा साथ में लेटा था करिम दर किसी से बादा 3 परसंट पारा भी चल लागा को ने तो काम करें वाल जानकारी है इंगारे सब्सक्राइब बौराइब जानकारी है कि अब आख भी इस आपको गया लगता है उन्हीं ने अच्छाई गाउं में एक महिला है जो 35 वर्षी है इनका अज्जला सव एक पुवाल पे पड़ा हुआ है इनके घर से लगवा तीन-चार सो मीतर की दूरी पे महिला के परिजन यहां मौके पे आये हैं उनके माईके वाले और पती पे में भी प्रताड़ना कारोपन होने लगा है इसमें उनसे सूचना प्राप्त कर मामरा दर्श किया जा रहा है सब को कभ्यों में लेकर पंचात नवापो स्माचंगी कारवई प्रारम की गई है सीग भी विधिक कारवई फून की जाई है